एक paper पर हाती की design मना ले और उसी size के 10 कत्थे काट ले अब इसे पांस गुत्व को उपर से plain काट ले अब ग्लू लगाकर हाती की पांस चपँपो को एक के उपर एक जोड़ दें फिर भीच में उपर से plain कटी पांस चपँपो को चिपका दें इसके ओपर फिर से हाती की पांस चेपों को एक एक करके चिपका दें अब एक आस्मानी कलर की पेपर को चिपका के इसके कोनों को डग दें ऐसे इसके दोनों साइट में भी ऐसा ही कलर पेपर चिपका दें अब एक गुलावी कलर के फेपर पर कलर से डिजाइन बना दे और इसे हाती की कान की स्थान पर चिपका दे एक गोल खाले फेपर को चिपका के इसके आंख बना दे अब एक पतली रबर सीट को गोल करके इसे चिपका दे और इसे हाती की सूंट के निचे लगा दे लेजे त्यारे एक खुबसूर सा elephant mobile stand इस पर आप अपने mobile को रकर मुवी देख सकते हो